VIGYAN AUR HUM में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज फिर हम विज्ञान के सफ़र में चलते हैं और आज हम जानते हैं लाइसोसोम के बारे में। यह कोशिका संरचना के बारे में अभी हम विस्तृत रूप से अध्ययन कर रहे हैं और यह कोशिका संरचना का Part 7 है, भाग 7 आज हम पढ़ेंगे। और भाग 7 में आज हम पढ़ेंगे लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं। लाइसोसोम यानी कि लाइसिस ग्रीक वर्ड डाइजेस्टिव और सोमा मतलब होता है बॉडी, यानी कि डाइजेस्टिव बॉडी। चलिए अब इसके बारे में हम थोड़ा सा विस्तार से और जानते हैं। इसकी खोज हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में क्रिश्चियन डी डबे नाम के वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी। इसकी संरचना कैसी होती है आप यहाँ देख रहे होंगे कि ये कैसी होती है। ये साइटोप्लाज्म में सम, समरूप से समान रूप से वितरित रहती है। यह गोलाकार और छोटी थैली के समान होती है और ये क्या होती है, पतली झिल्ली यानी कि मेम्ब्रेन के द्वारा इस तरह से घिरी होती है और इसमें अनेक तरह के एंजाइम्स होते हैं। और इसकी विशेषता क्या है, लाइसोसोम के एंजाइम्स, इसमें जो एंजाइम्स, एंजाइम्स पाई जाती है प्रोटोप्लाज्म यानी कि जीव द्रव्य और सभी कार्बनिक पदार्थों को घुला देने या नष्ट करने में सक्षम होते हैं। मतलब इसके अंदर जितने सारे डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं ये पूरे के पूरे, अ, कार्बनिक पदार्थ को और जीव द्रव्य को क्या करती है, नष्ट कर सकती है। ये हम इसके स्ट्रक्चर को हम देख रहे हैं कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, थैली नुमा होती है और ये किसमें पाई जाती है, यूकैरियोटिक कोशिका में यह लाइसोसोम पाई जाती है। अब इसके हम कार्य को देखते हैं। कोशिका में यह प्रवेश करने वाले बड़े कणों एवं बाह्य पदार्थों का पाचन करता है। अंतःकोशिकीय पदार्थों तथा अंगकों के टूटे फूटे भागों को पचित कर Cell को साफ करता है। अर्थात यह कोशिका का कचरा निपटारी तंत्र है, गार्बेज डिस्पोजल सिस्टम है। जीवाणु एवं वायरस से यह रक्षा करता है। क्या करता है, हमने देखा कि यह क्या करता है, मतलब जितने सारे कोशिका में बाहरी कण जो होते हैं या बा-, बड़े कण जो होते हैं, पदार्थ होते हैं, उसका पाचन करता है। और अगर कोशिके, कोशिका में अगर टूट फूट हो जाती है या कुछ हो जाता है उसको, तो उसमें उसके टूटे फूटे अंगों को वो क्या करता है, पचाकर उसको Cell को साफ कर देता है। इसलिए उसको कोशिका का कचरा निपटारी तंत्र भी कहते हैं। यह क्या करता है, जीवाणु और वायरस से रक्षा करता है।
जिस कोशिका में यह रहता है उसी को आवश्यकता अनुसार नष्ट करने का कार्य करता है। मतलब जिस कोशिका में यह रहता है उसी को आवश्यकता अनुसार नष्ट करने यानी कि उसको मार देने का कार्य करता है। अब बात यहाँ आता है कि इसको आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं। तो हम चलिए हम इसको जानते हैं कि इसको आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं। कोशिकीय जो मेटाबॉलिज्म जो होता है में किसी प्रकार का अगर व्यवधान हो जाए या किसी प्रकार की उसमें कोई दिक्कत आ जाए तब क्या होता है, जिसके कारण कि कोशिका अगर क्षतिग्रस्त हो जाए या उसमें कुछ प्रकार की टूट फूट हो जाए या वो किसी तरह से बीमार हो जाता है तो क्या करता है, लाइसोसोम क्या करता है, उस वक्त फट जाता है एवं उसके जो एंजाइम्स होते हैं उससे कोशिका को पाचित कर देता है। यानी कि जो कोशिका जो टूट फूट गई, जो क्षतिग्रस्त हो गया, उसके सारे अंग को वो पाचन क्रिया के द्वारा वो क्या कर जाता है, खा जाता है और इसके फलस्वरूप क्या हो जाती है, Cell कोशिका मर जाती है या कोशिका को लाइसोसोम मार देता है। नंबर दूसरा हम देख रहे हैं कि जब कोशिका पुरानी हो जाती है या बीमार पड़ जाती है तो भी लाइसोसोम फट जाता है और Cell मर जाता है। और तीसरा हम देख रहे हैं कि जब भी Cell को, Cell में वायरस, जीवाणु आदि का हमला होता है या कोई भी खतरा महसूस होता है तो लाइसोसोम फट जाती है और Cell को भी मार देती है या आत्महत्या कर लेती है। ज, आगे क्या होता है कि जब Cell में वायरस या जीवाणु या किसी भी या किसी भी प्रकार का जो खतरा जो होता है अगर वो महसूस होने लगेगा लाइसोसोम को तो वो क्या करता है, खुद ब खुद को खुद को क्या करता है, विस्फोट कर लेता है। और विस्फोट करने के बाद क्या होता है, उससे जितने सारे एंजाइम्स होते हैं वो एंजाइम्स कोशिका को पचा देता है और उस, उससे कोशिका की मृत्यु हो जाती है। इस तरह से लाइसोसोम क्या करता है, आत्महत्या कर लेता है और खुद भी मर जाता है और कोशिका को भी मार देता है। लाइसोसोम के इसी व्यवहार से इसको आत्महत्या की थैली कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर लाइसोसोम ऐसा व्यवहार क्यों करता है? तो हम इसके कार्य को देख रहे हैं कि ये क्या करता है, जितने सारे कचरा है उसको निपटाने का कार्य करता है, जीवाणु एवं वायरस से रक्षा करता है और और क्या करता है, यह बाह्य पदार्थों या जितने भी सारे आ, मतलब बेकार पदार्थ हैं या फिर जो हानिकारक पदार्थ है उससे कोशिका की रक्षा करता है। अगर कोशिका अगर कोशिका में लाइसोसोम नहीं हो तो अगर उसमें अगर किसी प्रकार का क्षतिग्रस्त हो जाए, उसका कोई अंग या फिर कोई जीवाणु, वायरस या कोई भी किसी तरह का हमला हो जाए, तो ऐसी स्थिति में वो कोशिका तो बीमार पड़ेगी ही पड़ेगी, साथ साथ उसके आसपास जितने सारे कोशिकाएँ हैं वो भी बीमार पड़ जाएँगी और सारा का सारा धीरे धीरे कोशिका बीमार पड़ने लगेगा। इससे हमारे जितने सारे अंग हैं उसमें भी यह धीरे धीरे ऊतकों में, ऊतकों से अंग में, अंग से अंग तंत्र में भी इसका असर देखा जा सकता है। तो इसलिए वहाँ को लाइसोसोम बहुत ही एक उसको बोल सकते हैं कि एक अपने आप को मारना ही वो सबसे सर्वश्रेष्ठ समझती है कि मैं मैं मतलब मेरे मर जाने से अगर सब कुछ ठीक रहता है तो वो खुद को पहले मार देती है और सबकी भलाई के लिए वो अपनी कुर्बानी दे देती है। यानी कि लाइसोसोम जो है अपनी कुर्बानी देती है कि ताकि दूसरे भी कोशिका जो है वो जीवित रहे, वो स्वस्थ रहें। तो अब हम इसको कह सकते हैं कि आखिर लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं, क्योंकि उसके अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, और अगर कोशिका में किसी तरह के बाह्य पदार्थ या जो उसके टूटे फूटे अंग होते हैं या वायरस, जीवाणु या किसी प्रकार की किसी प्रकार का कोई खतरा या वो बीमार पड़ जाती है या पुरानी हो जाती है या मेटाबॉलिज्म में उसके कुछ दिक्कत आ जाती है, तो ऐसी स्थिति में लाइसोसोम फट जाती है, उसके साथ साथ कोशिका भी मर जाती है और उसका पाचन हो जाता है और वो वो जगह पूरा का पूरा साफ हो जाता है और वहाँ पे कोई भी रोगाणु, कीटाणु, विषाणु जो होते हैं वो वहाँ नहीं होते हैं और दूसरे कोशिकाओं को कोई नुकसान नहीं पहुँचता है। इसलिए लाइसोसोम आत्महत्या कर लेती है ताकि किसी और कोशिका को किसी प्रकार का नुकसान नहीं हो। तो हम जान गए हैं कि लाइसोसोम को क्या कहते हैं, आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं, क्योंकि लाइसोसोम कुर्बानी देती है अपनी और दूसरे कोशिकाओं को बचाने के लिए। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।